तो हेलो एवरीवन, लास्ट वीडियो में हम लोगों ने कंबाइंड इक्वेशन, सेपरेट इक्वेशन और उसके ऊपर बेस कुछ प्रूफ करने वाले इक्वेशन हम लोगों ने सॉल्व किए थे। आज के वीडियो में हम लोग क्या करने वाले हैं, हम लोग एंगल फाइंड करने वाले हैं ऐसे लाइन के बीच में जो ना पर कभी कभी क्या होगा परपेंडिकुलर होगा, कभी कभी परपेंडिकुलर नहीं होगा, पैरेलल होगा, और कभी कभी ऐसा होगा नहीं पैरेलल होगा नहीं परपेंडिकुलर होगा, कुछ तो भी एंगल पर होगा। उसके बीच में हम लोग क्या फाइंड करने वाले हैं, एंगल फाइंड करने वाले हैं, ठीक है। तो इन सारी चीज को समझने के लिए बने रहे वीडियो के एंड तक। तो कैसे आप सभी लोग, I hope you are fine. तो मैं ना स्वागत करता हूं आपका हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials पर। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। आज अभी तक मैं ये बता दूं कि अभी तक आपने मुझे मेरे इंस्टाग्राम आईडी पे फॉलो नहीं किया हुआ है तो सिंपली आप मुझे यहाँ पे जाके मुझे क्या कर सकते हैं, फॉलो कर सकते हैं। और दूसरी चीज, अभी तक आपने हमारा JR Tutorials का ऐप डाउनलोड नहीं किया हुआ है तो सिंपली आप यहाँ पे जाके उसको डाउनलोड कर सकते हैं। और ये ऐप क्यों डाउनलोड करना है, क्योंकि फ्यूचर में जाके बहुत सारे बेहतरीन बेहतरीन वीडियो यहाँ पर आने वाले हैं। और अभी है ना यहाँ पर टेस्ट टेस्ट वगैरह, टेस्ट सीरीज वगैरह सारी चीजें यहाँ पर चालू हो गई है। आपके लिए डेली क्विजेस हम लोग अपलोड करते थे, यहाँ पर आप उस सारी चीजों को एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। सिंपली जाके रजिस्टर करना, रजिस्टर करने के बाद स्टार्ट कर देना इस चीज का प्रिपरेशन करना आगे। और दूसरी चीज क्या होता है कि आपने अभी तक हमारे JR Tutorials का टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो यहाँ पे सिंपली जाके आप चैनल ज्वाइन करना, क्योंकि वहाँ बहुत सारे फॉर्मुलेज अवेलेबल है, बहुत सारी चीजें अवेलेबल है जहाँ पे आप उसको एक्सेस करके उसका नोट्स प्रिपेयर करने में आपको बहुत ज्यादा हेल्पफुल होगा, जो फॉर्मुले जो आप अपने नोट्स में लिख सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं आज के जो हमारा लेक्चर नंबर टू है और एक्सरसाइज नंबर क्या है फोर पॉइंट टू। यहाँ पर हम लोग सीखने वाले हैं एंगल बिटवीन the lines. क्या लाइन कैसा होगा, A x square plus two h x y plus b y square equal to zero. जो हमारा ये कौन सा ये कौन सा है, होमोजेनियस वाला इक्वेशन है ना, होमोजेनियस जो होमोजेनियस रहता है उस इक्वेशन में सारे सारे टर्म क्या है, इसका पावर सेम होता है, डिग्री सेम होता है, वैसे वाले इक्वेशन का हम लोग क्या फाइंड करने वाले हैं, एंगल फाइंड करने वाले हैं, ठीक है। तो ऐसे इन सारी चीजों में ना सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये तीन चीजें होती है जो हम लोग को समझनी है। समझ लो कि हम लोग को पहले से पता है कि m1 multiply by m2 क्या होता है, a by b, ये वाली चीज को हम लोग ने पहले से पढ़ा हुआ है, ठीक है। तो a m1 dot m2 क्या होता है, a by b होता है, ये आपको क्लियर है। दूसरी चीज क्या होती है, फॉर लाइन परपेंडिकुलर, अब परपेंडिकुलर लाइन है तो क्या होगा, परपेंडिकुलर लाइन की कंडीशन में क्या होता है, m1 dot m2 is equal to what, minus one होता है। That means m1 कितना, m2 कितना हो जाएगा, m2 is equal to minus one by two, यहाँ पर मैंने माइनस वन बाय m2 हो जाएगा। इतना क्लियर हो गया। बस इसको उठाया, इसमें डाल दिया, m2 को हटाया, minus one by m one, m one m one cancel, कितना बच गया माइनस वन। बी उस जाएगा तो minus b equal to a, that means a plus b equal to zero. तो हमारा परपेंडिकुलर लाइन की कंडीशन क्या होता है, a plus b equal to zero, और लाइन परपेंडिकुलर नहीं होगा उस केस में एंगल क्या होगा, उस केस में हम लोग एंगल निकालते हैं tan theta is equal to m one minus m two one plus m one dot m two is equal to two. इसको ना ये से भी लिख सकते हो और साथ ही इसको जरा सिंप्लीफाई करेंगे तो हम लोग को ऐसा कुछ मिलता है, क्या मिलता है, two root h square minus a b upon a plus b. ये वाला था ना minus h plus minus root के अंदर सारे सारे टर्म्स थे, वहां से ये डिराइव होता है। क्लियर हो गया इतना, ओके। अब क्या होगा, समझ लो कि लाइन पैरेलल है, पैरेलल होगा तो क्या होगा, स्लोप क्या होगा, इक्वल होगा, राइट, स्लोप इक्वल होगा, ठीक है। जब स्लोप इक्वल होगा तो मतलब ये क्या होगा, देखो m1 plus m2 क्या हो जाएगा, दोनों m1 minus m2 क्या हो जाएगा जीरो, दोनों को इक्वेट करेंगे, सिंप्लीफाई करेंगे तो हम लोग क्या मिल जाता है, h square minus a b which is equal to zero मिल जाता है। That means h square is equal to a b, इसमें से हम लोग को ये मिलता है। क्लियर हो रहा है कि नहीं हो रहा है? देखो जब स्लोप इक्वल मतलब जो दो लाइन पैरेलल होंगी तो उनका स्लोप क्या होगा, इक्वल होगा, ठीक है। तो ये tan theta क्या बोलता है, हम लोग को दो लाइन के बीच का क्या देता है, एंगल देता है, ठीक है। इतना क्लियर होगा। अब आगे बढ़ते हैं, हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं, जहां पे हम लोग को सारे जो कंडीशन है उसको वहां पर हम लोग क्या करना है, सिंपली अप्लाई करना है, क्वेश्चन को सॉल्व करते हुए चलना है। बहुत इजी एक्सरसाइज है, बहुत इजीली इसको हम लोग सिंप्लीफाई भी कर लेंगे। देखो तीन तीन स्टेप के आंसर होते हैं, लेकिन क्वेश्चन इतने बड़े बड़े हम लोग को लगते हैं। Show that the line represented by the three x square minus four x y minus three y square equal to zero perpendicular to each other. तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग लिखेंगे three x square minus four x y minus three y square equal to zero, ये हम लोग को गिवन है, ठीक है। अब कंपेयर करेंगे, कंपेयरिंग, कंपेयर किससे करेंगे, कंपेयरिंग विद, हम लोग को पता है हमारा general equation a x square y a x square plus two h x y plus b y square equal to zero, जहां से हम लोग को ए की वैल्यू मिल गई थ्री, बी की वैल्यू मिल गई, सॉरी बी की वैल्यू मिल गई minus three and two h की वैल्यू कितनी मिल गई माइनस फोर, ठीक है। देखो टू एच की वैल्यू कितनी मिल गई माइनस फोर। अभी हम लोग क्या बता रहे हैं, परपेंडिकुलर है नहीं, है कि नहीं, तो for for perpendicular line, perpendicular line की कंडीशन क्या होता है दोस्तों, a plus b equal to zero होना चाहिए। क्या होना चाहिए, a plus b equal to zero. Therefore हम लोग क्या लेंगे, एल एच एस लेंगे यहाँ से और a plus B लिखेंगे, ठीक है। अब a की वैल्यू कितनी है थ्री प्लस b की वैल्यू कितनी है minus three, plus three minus three कितना होगा zero, that is equal to R H S. Therefore the therefore line represented by lines, therefore line represented by, जो क्वेश्चन में लिखा हुआ है रिप्रेजेंटेड बाय, क्या लिखा हुआ है, the line represented by क्या दिया हुआ है three x square minus four x y minus three y square equal to zero are perpendicular to each other. तो शॉर्ट में लिख देता हूँ, आप लोग फुल फॉर्म में लिख लेना, ठीक है, परपेंडिकुलर टू ईच अदर। इस तरीके से ये आंसर हमारा हो जाएगा। कितने स्टेप में आया, मुश्किल से चार या तीन स्टेप पे हमारा ये आंसर आ चुका है। तो बढ़ते हैं अभी सेकंड क्वेश्चन पे। यहाँ पे हम लोग क्या दिया हुआ है फटाफट से देखते हैं। Show that line represented by x square plus six x square plus ये है हमारा nine y square, nine y square equal to zero are coincident है। तो मतलब सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इसको ना हम लोग लिखेंगे x square plus six x y plus nine y square equal to zero. और पहला काम क्या होगा, हम लोग को इसको कंपेयर करना। तो कंपेयरिंग विद किससे करेंगे, कंपेयरिंग विद किससे कंपेयर करते हैं हम लोग दोस्तों, a x square plus two h x y plus b y square, right है, ओके, इक्वल टू जीरो। जहां से हम लोग को a की वैल्यू मिलती है वन, b की वैल्यू मिलती है नाइन एंड टू एच की वैल्यू मिल जाती है सिक्स, that is h की वैल्यू कितनी मिल जाएगी हम लोग को थ्री। समझ में आ गया। अब हम लोग क्या बोला हुआ है, रिप्रेजेंट कर रहा है कि coincident line, coincident line and parallel line का कंडीशन क्या होता है, h square minus a b equal to zero. Therefore हम लोग क्या लिखेंगे, सिंपल सा, for coincident line, coincident lines कंडीशन क्या होती है, h square minus a b equal to what, zero. Therefore L H S कितना हो जाएगा, L H S equal to h square minus a b. L H S h square, h की वैल्यू कितनी, थ्री का स्क्वायर माइनस ए, ए की वैल्यू कितनी है वन एंड बी की वैल्यू कितनी है हमारे पास नाइन, ठीक है। तो यहाँ पर थ्री का square is what, nine minus nine that is equal to zero, और वही हमारा क्या है R H S. Therefore therefore क्या आएगा यहाँ पे, जो लाइन हमारी है x square plus six x y plus nine y square equal to zero are representing lines, are representing are representing क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं, पैरेलल लाइन रिप्रेजेंट कर रहे हैं। कौन सी लाइन, पैरेलल लाइन। इजी है कि नहीं, बहुत इजी है दोस्तों। बस आपको क्या करना है, कंडीशन याद रखना है। परपेंडिकुलर रहेगा तो a plus b equal to zero और पैरेलल रहेगा तो h square minus a b equal to zero. इस तरीके से हम लोग को सिंप्लीफाई कर देना है। अब यहाँ पे find the value of k if line represented by k x square plus four x y plus minus four y square equal to zero perpendicular to each other. बहुत ईजी है, देखो कैसे करना है। यहाँ पर मैं लिखता हूँ सबसे पहले जो लाइन दिया हुआ है क्या, k x square plus four x y minus four y square equal to zero. क्या बोला है, लाइन जो रिप्रेजेंट कर रहा है कौन सी लाइन रिप्रेजेंट कर रहा है, पैरेलल। तो सबसे पहले हम लोग कंपेयर करके ए बी सी की वैल्यू निकालते हैं। Comparing with a x square plus two h x y plus b y square equal to zero, जिससे हम लोग की ए की वैल्यू मिली के एंड बी की वैल्यू मिल गई फोर, सॉरी बी की वैल्यू मिल गई माइनस फोर, और सी एच की वैल्यू कितनी मिल गई हम लोग को, टू एच की वैल्यू मिल गई, वो भी हम लोग को फोर मिल गई, जिससे एच की वैल्यू कितनी मिली टू। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। For for what, for perpendicular line. तो फॉर परपेंडिकुलर लाइंस क्या होता है उन लोग के बीच में, उन लोग के बीच में ये रिलेशन होता है a plus b equal to zero. तो a की वैल्यू हमारे पास k एंड b की वैल्यू कितनी है minus four which is equal to zero, therefore k is equals to what, four. समझ में, इस साइड था प्लस फोर, उस साइड आ गया तो इस साइड था तो माइनस फोर, उस साइड चला गया तो प्लस फोर। इस तरीके से हमारा ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो है उसमें हम लोग क्या करना है, एंगल फाइंड करना है किसके बीच में, ये दो लाइन रिप्रेजेंट करें ना, इसके बीच में क्या एंगल होगा। जो दो लाइन कंबाइंड इक्वेशन है, ये कंबाइंड इक्वेशन है तो उसके बीच में जो लाइंस है ना लाइंस, वो दोनों लाइन के बीच में एंगल क्या होगा वो हमें फाइंड आउट करना है। ठीक है, तो फटाफट से इसको भी कर लेते हैं, जिसको कंपेयर करेंगे, कंपेयरिंग क्वेश्चन लिखो सबसे पहले, उसके बाद कंपेयर कर लो। इसको नंबर वन डाला, कंपेयरिंग विद, किससे कंपेयर करेंगे, a x square plus two h x y plus b y square equal to zero, जिससे हम लोग को a की वैल्यू मिल जाएगी हम लोग कितनी थ्री, b की वैल्यू मिल जाएगी minus four root three and c की वैल्यू मिल जाएगी हम लोग को, c नहीं सॉरी b की वैल्यू मिल जाएगी हम लोग को, देखो देखते हैं b की वैल्यू ये हम लोग को जो मिली है ना, ये टू एच की वैल्यू मिली है। ठीक है, किसकी वैल्यू मिली है, टू एच की वैल्यू है। ठीक है, तो इसको यहाँ पर मैं लेता हूँ साइड में, b की वैल्यू हम लोग को कुछ और मिलेगी, b की वैल्यू कितनी मिल जाएगी वो भी हम लोग को मिलेगी थ्री एंड टू एच की वैल्यू कितनी मिल जाएगी माइनस फोर रूट थ्री, जिससे h की वैल्यू कितनी हो जाएगी माइनस टू रूट थ्री। समझ में आ गया इतना? ओके, ये चीजें आपको क्लियर है। अब हम लोग क्या करना है, हम लोग को एंगल फाइंड करना है। तो एंगल फाइंड करना है तो यहाँ पर बोला है कि लाइन परपेंडिकुलर भी नहीं है, पैरेलल भी नहीं है। फॉर Lines which are which are not perpendicular, perpendicular नहीं होते उस केस में हमारा लाइन इक्वेशन क्या होता है, मतलब सॉरी हमारा एंगल कैसे निकालते हैं हम लोग, tan theta is equals to what, two root h square minus a b upon में क्या होता है ए प्लस बी। बहुत सिंपल सा ये फॉर्मूला है हम लोग को एंगल फाइंड आउट करने का। तो यहाँ पर लिखेंगे tan theta as it is, यहाँ पर लिखेंगे टू रूट के अंदर क्या आ जाएगा एच स्क्वायर, एच एच की वैल्यू कितनी है हमारे पास टू रूट थ्री, तो माइनस टू रूट थ्री का स्क्वायर लेंगे हम लोग, क्या लेंगे माइनस टू रूट थ्री का square minus a b, a b की वैल्यू कितनी ए थ्री थ्री सा थ्री थ्री मल्टीप्लाई में आ जाएगा, तो थ्री मल्टीप्लाई बाय थ्री अपॉन में क्या आ जाएगा ए प्लस बी, यानी कि थ्री प्लस थ्री, ठीक है। अब यहाँ पर क्या करेंगे मॉड एज इट इज रखेंगे, क्या करेंगे मॉड को एज इट इज रखेंगे और यहाँ पे आएगा हमारा देखो टू का square is what four, root three का स्क्वायर इज थ्री, तो फोर थ्री से कितना हो जाएगा यहाँ पे सिंपली ट्वेल्व, यहाँ पे कितना थ्री थ्री से नाइन अपॉन कितना हो जाएगा two plus two is three plus three is what six. अब nine two plus two minus four, देखो यहाँ पर ट्वेल्व माइनस थ्री कितना हो जाएगा twelve minus nine is what three, और यहाँ पर क्या हो जाएगा थ्री, तो यहाँ पर क्या बच गया मॉड में सिंपली रूट के अंदर क्या बच गया हमारा रूट थ्री अपॉन थ्री। अब root three root three get cancel, mod की वैल्यू हटा देंगे तो यहाँ पे क्या बचेगा simply one by root three, तो tan थीटा हम लोग को वन बाय रूट थ्री मिल गया। तो tan की कौन सी value one by root three होती है, tan की कौन सी value one by root three होती है याद कर दोस्तों, tan ऑफ थर्टी डिग्री, कितना tan ऑफ थर्टी डिग्री पे क्या होता है हमारा वन बाय रूट थ्री। तो यहाँ पर हम लोग को सिंपली थीटा की वैल्यू कितनी मिल जाएगी सिंपल सी थर्टी डिग्री। इस तरीके से हम लोगों ने क्या फाइंड कर लिया, एंगल फाइंड कर लिया। अब बचे हुए तीन क्वेश्चन एग्जैक्टली सेम वे में सॉल्व करना है, ठीक है। कहीं पे भी डाउट है या कहीं पे भी दिक्कत तो मैं यहाँ पर आपके लिए अवेलेबल हूँ। सिंपली क्या करना है, कमेंट सेक्शन कमेंट सेक्शन में आपके कमेंट डालना है, और या फिर इंस्टाग्राम तो मैंने पहले ही बोला आपके लिए हमेशा खुला हुआ है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे इस क्वेश्चन में क्या बोला हुआ है, find the combined equation of the line passing through, passing through क्या बोला है origin each of which making an angle of 30 degree with line 3x plus 2y minus eleven equal to zero। क्या बना रहा है इसके साथ 30 डिग्री का एंगल बना रहे हैं, ठीक है। तो समझ लो कि एक, समझ लो कि मुझे एक लाइन दे दी हुई है, एक लाइन दे दी हुई मतलब एक लाइन दी हुई है जिसका हम लोग सबसे पहले क्या निकाल लेंगे slope. Therefore 3x plus 2y minus eleven equal to zero हमको दिया हुआ है, इसको लिखते हैं नंबर वन। तो स्लोप ऑफ द लाइन क्या हो जाएगा, slope of the line, slope of the line is slope of the line 3x plus two y minus eleven equal to zero. इसका स्लोप ऑफ द लाइन क्या मिलेगा हम लोग को ए बाय बी, लेकिन यहाँ पे ए की वैल्यू लिख देते हैं, ए की वैल्यू थ्री, बी की वैल्यू टू और सी की वैल्यू कितनी है माइनस इलेवन। तो यहाँ पर स्लोप कितनी मिल जाएगी हम लोग को, स्लोप की वैल्यू मिल जाएगी हम लोग को माइनस ए बाय बी, ठीक है। क्या मिल जाएगी माइनस ए बाय बी, यानी कि माइनस थ्री बाई टू कितना मिल जाएगा थ्री बाई टू। इसको मैं लिखता हूँ m one is equal to what minus three by two. तो एम वन की वैल्यू कितनी मिल गई हम लोग को माइनस थ्री बाई टू। इस तरीके से हम लोग को एम वन मिल जाएगा। इतना क्लियर हो गया। अब हम लोग क्या बोला हुआ है, देखो एक चीज को समझो, मैं एक चीज बताता हूँ। अगर कोई लाइन है मेरी, मान लो ये लाइन है एक, क्या एक लाइन है, इसके साथ दूसरी लाइन जो है, दूसरी लाइन जो है वो बना रही है 30 डिग्री का एंगल। कितना एंगल, 30 डिग्री का एंगल। कितना, 30 डिग्री का। तो ये एंगल है 30 डिग्री। तो यहाँ पर दो लाइन के बीच का हम लोग को एंगल पता है, तो सिंपली मैं tan theta वाला फॉर्मूला डाल सकता हूँ, tan theta is equals to what, और जिसमें से मेरे को इसका स्लोप पता है, इसका स्लोप पता है, ठीक है। तो tan theta की वैल्यू भी मुझे पता है, थीटा की वैल्यू 30 डिग्री भी पता है, तो मैं इसके हेल्प से, इसके हेल्प से एक कंबाइंड इक्वेशन कुछ तो बना सकता हूं m वाला टर्म में। तो हम लोग को एक इक्वेशन मिलेगा, देखो इसको सॉल्व करेंगे तो आपको ज्यादा समझ में आएगा। तो हम लोग लिखते हैं नाउ, क्या लिखेंगे, now theta हम लोग कितना दिया हुआ है, 30 डिग्री दिया हुआ है, ठीक है। बोला है कि एक लाइन जो है इसके साथ कितना 30 डिग्री का क्या बना रही है, एंगल बना रही है। कौन सी लाइन के साथ, कौन सी लाइन है ये, three x plus two y equal to minus eleven equal to zero के साथ कितना एंगल बने, 30 डिग्री का एंगल बना रही है। सिमिलरली पीछे एक और लाइन है जो भी वो same to same 30 degree बना रही है। तो अपन एक का फाइंड कर लेंगे जिससे हम लोग को एक एम के टर्म में इक्वेशन मिल जाएगा। देखते हैं इसको फाइंड करते तो आपको समझ में आएगा। तो tan theta is equal to what, tan theta is equal to what, mod के अंदर m minus what, m one minus m two, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसको m, इसको m two dash m two लिख देता हूँ, चलेगा वो भी बेटर रहेगा, ठीक है। तो m2 लिख देता हूँ और इसके स्लोप को मैं लिख देता हूँ m, इसका स्लोप कितना है m, ठीक है, इतना लिख के रखता हूँ। तो m, इसका स्लोप कितना है m, और इसको मैं रिप्लेस करूंगा यहाँ पर, देखो कैसे, minus m one dot m two, ठीक है। अब देखो मैं क्या करूंगा, सारी चीजों को यहाँ पर डालूंगा और सिंप्लीफाई करूंगा। तो इसको चाहिए तो आप साइड में रख लीजिए, मैं इसको आपके लिए यहीं पर रखता हूँ, कहीं गायब नहीं करता हूँ, थोड़ा साइड में कर देते हैं बस। इसको मैंने यहाँ पर डाल दिया है, ठीक है, जिससे आपको ये दिखता भी रहेगा। इसको मैं एक बॉक्स में डाल देता हूँ अलग कलर के, ठीक है। चलो यहाँ पर मैंने इसको रेड कलर के बॉक्स में डाला और ये रहा आपके सामने ये, ओके। अब यहाँ पर मैं थोड़ा सा इसको सिंप्लीफाई करता हूँ। देखो tan theta is equal to what, m1 minus m2 upon 1 plus m1 m2 होता है। क्या होता है, 1 प्लस m1 m2, इस तरीके से आपका फॉर्मूला होता है, ठीक है। अब यहाँ पर डालते हैं tan 30, कितना हो जाएगा, tan 30 is equal to what, mod के अंदर m1 कितना हमारे पास, m1 को मैंने कितना बोला m ले लो। देखो ये पहले है ना m1 minus m2 की वैल्यू कितनी हमने ली, minus three by two upon one plus m one m two, यानी कि m multiply by minus three by two, ठीक है। इस तरीके से हम लोग का ये आ गया। अब क्या करेंगे, tan 30 की वैल्यू हम लोग को पता है कितनी, वन बाई रूट थ्री होती है। यहाँ पर मैंने डाल दिया one by root three equal to, अब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो और माइनस माइनस प्लस कर दो, two m minus three upon two, यहाँ पर क्या हो जाएगा टू वन ज़ा two minus three m upon two, ठीक है। अब टू टू गेट कैंसिल और यहाँ पे क्या बचेगा one by root three is equals to what, two m minus three upon two minus three m, ठीक है। इतना समझ में आ गया। आप क्या करेंगे, taking square on both the side, तो स्क्वायर लेंगे तो यहाँ पर देखो मॉड गायब, मॉड का स्क्वायर हमेशा प्लस में मिलता है, तो मॉड गायब, यहाँ पर क्या हो जाएगा वन बाई रूट थ्री का स्क्वायर और यहाँ पर क्या हो जाएगा टू एम माइनस थ्री का स्क्वायर अपॉन में टू माइनस थ्री एम का स्क्वायर, ठीक है। अब रूट थ्री का square is what three, three इधर पर जाएगा, इसको होल स्क्वायर लेंगे, इसका होल स्क्वायर लेंगे, तो यहाँ पर क्या बन जाएगा two minus three m, two का स्क्वायर is what four, तो यहाँ पर आएगा फोर माइनस टू थ्री जा सिक्स एम, और यहाँ पर थ्री एम का स्क्वायर कितना हो जाएगा नाइन एम स्क्वायर, ठीक है। और यहाँ पर थ्री चला जाएगा सेम टू सेम यहाँ पे टू टू एम का square four m square minus two three six, six m, और यहाँ पर क्या आ जाएगा प्लस नाइन, ठीक है। इतना समझ में आ गया। थ्री से अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा फोर थ्री ट्वेल्व एम स्क्वायर, और यहाँ पर क्या हो जाएगा देखो यहाँ पे three three into six three six eighteen m और नाइन थ्री ट्वेंटी सेवन, यहाँ पर क्या आ जाएगा four minus six m plus nine m square, ठीक है। अब अब क्या करेंगे, इसको सिंप्लीफाई कर लेंगे और देखो तीन चार स्टेप में हमारा आंसर फटाफट से आ जाने वाला है। देखो क्या बोला हुआ है अभी, देखो ट्वेल्व एम स्क्वायर है, ट्वेल्व एम स्क्वायर इधर पे जाएगा नाइन एम स्क्वायर कितना हो जाएगा वहां पे थ्री एम स्क्वायर बच जाएगा। अब यहाँ पे कितना एटीन एम है, यहाँ पे कितना माइनस सिक्स एम है। वहां पर यहाँ पर एक चीज हम लोगों ने मिस्टेक क्या की, देखो जरा एक बार देख लेते हैं। यहाँ पर हमारा एक्चुअली प्लस आने वाला है, क्या आने वाला है प्लस, इसको हम लोगों ने किसमें लिखा माइनस में, तो इसको पहले प्लस कर लेते हैं, थोड़ा सा गड़बड़ किया इसको सही कर लेते हैं। यहाँ पर क्या आने वाला है देखो, यहाँ पर माइनस माइनस प्लस हो गया तो हम लोगों ने प्लस लिखने का रह गया, हम लोग ने बोला लेकिन लिखना रह गया। यहाँ पर भी क्या आ जाएगा प्लस, यहाँ पर भी क्या आ जाएगा प्लस, यहाँ पर भी क्या आ जाएगा प्लस। अब देखते हैं यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पर भी क्या आ जाएगा प्लस। अब ये क्या है minus six eighteen m, minus six plus इधर पे जाएगा प्लस सिक्स हो जाएगा, तो एटीन प्लस सिक्स कितना हो जाएगा ट्वेंटी फोर एम, यहाँ पर कितना आएगा ट्वेंटी फोर एम, ठीक है। अब ये ये दोनों हो गए, इसका काम इसका काम हो गया, इसका इसका भी हो गया। अब बचा 27 और यहाँ पर क्या है माइनस फोर, तो 27 में से फोर जाएगा तो कितना बचता है दोस्तों, 27 में से फोर जाएगा तो बचेगा 23 इक्वल टू what zero. अब हम लोग क्या कर सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पर हम लोग को एक ये जो मिला है ना एम के टर्म में मिला हुआ है, तो आपको याद हो ऑक्सिलरी इक्वेशन याद है आपको ऑक्सिलरी इक्वेशन, तो ये हमारा क्या है रिप्रेजेंट क्या करता है हम लोग को ऑक्सिलरी इक्वेशन रिप्रेजेंट करता है, रिप्रेजेंट्स ऑक्सिलरी इक्वेशन, ठीक है, ऑक्सिलरी इक्वेशन। अब ऑक्सिलरी इक्वेशन में m की जगह पे अगर हम लोग m की जगह पे क्या पुट कर देंगे, m की जगह पे by putting by putting m की जगह पे क्या पुट कर देंगे तो हम लोग कंबाइंड इक्वेशन मिल जाएगा। M is equals to what y by x। M क्या होता है y by x, मैंने आपको ये पिछले वीडियो में समझाया था कि m जो होता है ऑक्सिलरी इक्वेशन में y by x को पुट करके निकालते हैं। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा three into y by x, यहाँ पर क्या हो जाएगा ट्वेंटी फोर एम, यहाँ पे क्या जाएगा वो भी y by x और यहाँ पे क्या जाएगा ट्वेंटी थ्री। अब पूरे इक्वेशन किससे मल्टीप्लाई कर देंगे हम लोग, एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये क्या हो जाएगा थ्री वाई स्क्वायर, ये क्या हो जाएगा ट्वेंटी फोर, किससे मल्टीप्लाई करें एक्स स्क्वायर, तो ये क्या हो जाएगा ट्वेंटी फोर एक्स स्क्वायर और ये क्या हो जाएगा ट्वेंटी थ्री एक्स स्क्वायर। अब इसको थोड़ा सीधा करके लिख देंगे तो क्या हो जाएगा twenty three x square plus twenty four x y plus three y square equal to zero. इस तरीके से हमारा क्या आ जाएगा इसका सॉल्यूशन आ जाएगा। कोई डाउट दोस्तों, इसमें कोई दिक्कत आपको आ रही रहेगी तो आप कमेंट सेक्शन में पूछें। इस तरीके से हम लोग के आगे कंबाइंड इक्वेशन आ गया। सिंप्लीफाई करिए, कहीं पे भी डाउट आएगा तो आप कमेंट सेक्शन में पूछिए, मैं इसका सोल्यूशन भी आपको दे दूंगा, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, वहां पर हम लोग को भी सेम टू सेम इसी तरीके से सिंप्लीफाई करके सॉल्व करके देना है। तो क्या दिया हुआ है क्वेश्चन में, if the angle between the line angle between represented by a x square plus two h x y plus b y square equal to zero कितना मिल रहा है हम लोग को इसका इक्वेशन ऑफ लाइन, इसका इक्वेशन ऑफ लाइन देखो कितना मिल रहा है, is equals to equal to angle between the represent line two x square minus five x y plus three y square. मतलब जो इसके बीच में एंगल है ना वही इसके बीच में एंगल है, और हम लोग को शो कर रहा है कि hundred h square minus a b equal to a plus b whole square, ठीक है, hundred h square minus a b is equal to a plus b whole square. इस तरीके से हम लोग को सोल्यूशन ला कर देना है। तो आपको अगर ये समझ में आ रहा है किस तरीके से करना है तो फटाफट से कमेंट करके बताइए। मैं क्या करूंगा, देखो सबसे पहले इसका इक्वेशन ऑफ लाइन, इसका एंगल निकालूंगा और इसका एंगल निकालूंगा और फिर उसके बाद क्या कर दूंगा, सॉल्व कर दूंगा, ठीक है। तो यहां पर मैं करके दिखाता हूं आपको, ठीक है, यहाँ पर करके देखते हैं फटाफट से सॉल्व, तो आप लोग को आंसर मिलेगा। यहाँ पर एक, एक बार और चले जाते हैं, यहाँ पर कुछ गड़बड़ हुआ एक बार चेक कर लेते हैं, आ, नीचे करके देखते हैं एक बार। ओके, यहाँ पर देखो a plus a minus b whole square का फॉर्मूला क्या होता है, a square a a a minus b या फिर ए प्लस बी, दोनों का भी देख सकते हैं। प्लस माइनस का लेंगे तो a square minus two plus two a b plus b square, अगर माइनस रहेगा तो माइनस, तो टू यहाँ पर हम लोगों ने शायद मल्टीप्लाई नहीं किया, देखो कैसे यहाँ पर गौर करते हैं, two three six, six two twelve, यहाँ पर कितना आने वाला है ट्वेल्व दोस्तों। तो यहाँ पर थोड़ा रिप्लेस करके मैं ट्वेल्व लिख देता हूँ, यहाँ पर कितना आएगा ट्वेल्व ट्वेल्व, ठीक है। तो यहाँ पर मैं ट्वेल्व और ट्वेल्व लिख देता हूँ। सिमिलरली यहाँ पर भी ट्वेल्व ट्वेल्व आएगा, तो यहाँ पर भी मैं ट्वेल्व ट्वेल्व कर देता हूँ। चलो इसको रिप्लेस करते हैं फटाफट से, कितना आ जाएगा यहाँ पे ट्वेल्व ट्वेल्व, ठीक है। तो देखो थ्री टू सिक्स सिक्स कितना आ जाएगा यहाँ पे ट्वेल्व ट्वेल्व, ठीक है। अब ट्वेल्व को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा थर्टी सिक्स, कितना हो जाएगा यहाँ पे थर्टी सिक्स, और यहाँ पे कितना माइनस ट्वेल्व माइनस ट्वेल्व कितना हो जाएगा, आ, ये सिंपल चेंज हो गया, ओके यहाँ पर चेंज हो गया, ये ट्वेल्व नहीं होगा, ये एक्चुअली कितना हो जाएगा, देखो ट्वेल्व थ्री ज़ा बारह थर्टी सिक्स, कितना हो जाएगा thirty six, thirty six plus minus twelve हो जाएगा, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा फोर्टी एट हो जाएगा दोस्तों, कितना हो जाएगा फोर्टी एट। यहाँ पे एक गड़बड़ की जिसकी वजह से पूरा आंसर गड़बड़ हो सकता है दोस्तों, तो इस पे ध्यान देना, ये ये सिली मिस्टेक से जो कभी कभी हम लोग को इसके ऊपर ध्यान देना पड़ता है, हम लोग घाई घाई के चक्कर में कुछ चीजें भूल जाते हैं। तो यहाँ पर हम लोग का क्या आ जाएगा, ये भी क्या आ जाएगा फोर्टी एट हो जाएगा, इसको भी करेक्ट कर दिया, और यहाँ पर ये भी क्या हो जाएगा हमारा फोर्टी एट, तो इसको भी हम लोग ने क्या कर दिया, करेक्ट कर दिया। इस तरीके से हमारा सोल्यूशन क्या है twenty three x square plus forty eight x y plus three y square equal to zero. आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे, इसको सिंप्लीफाई करते हैं। यहाँ पर हम लोग को दिया हुआ a x square plus two h x y plus b y square equal to zero, और इसके बीच का जो एंगल है ना, इसके बीच का एंगल दोनों भी क्या है इक्वल, और हम लोग को ये प्रूफ करना है। तो बहुत ईजी, सबसे पहले हम लोग क्या लिखेंगे, two x square minus five x y plus three y square equal to zero लिखेंगे, ठीक है। अब इसका एंगल निकालेंगे, क्या करेंगे, इसका एंगल निकालेंगे। देखो एंगल निकालने का एक ही मेथड है हमारे पास, कैसे, इसको नंबर वन डालो और कंपेयर कर दो। कंपेयरिंग विद, किससे कंपेयर करते हैं हम लोग, कंपेयरिंग बाय कंपेयरिंग विद, किससे कंपेयर करते हैं हम लोग, a x square plus two h x y plus b y square, जिससे हम लोग क्या मिल जाएगा, a two b minus five, sorry b की वैल्यू कितनी थ्री, और एच की वैल्यू कितनी मिल जाएगी, टू एच की वैल्यू मिल जाएगी माइनस फाइव, देयरफॉर एच की वैल्यू कितनी मिल जाएगी माइनस फाइव बाई टू।
अब यहाँ पे डाला तो हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले इसको इतना लिख दिया, अब करेंगे हम लोग एंगल निकालेंगे। तो हम लोग को पता है tan theta is equals to what, tan theta is equals to यहाँ पे लिख दो we know करके, तो tan theta की वैल्यू क्या होती है, मॉड के अंदर h square minus a b, sorry root के अंदर क्या आ जाएगा, रूट के अंदर, और यहाँ पे टू आ जाएगा, तो two root h square minus a b upon a plus b. यहाँ पर डालेंगे हम लोग ऐसे के ऐसे रखेंगे। अब यहाँ पे लिखेंगे टू एज it is, यहाँ पे एच स्क्वायर है, एच स्क्वायर की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एच माइनस मतलब क्या हो जाएगा माइनस फाइव बाई टू, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा माइनस फाइव बाई टू का square minus a b, a की वैल्यू कितनी है हमारे पास टू और बी की वैल्यू हमारे पास कितनी है थ्री, तो कितना आ जाएगा टू मल्टीप्लाई बाई थ्री और नीचे क्या आ जाएगा a plus b, a plus b यानी कि टू प्लस थ्री। ठीक है, इतना समझ में आ गया। ओके, अब थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं इसको, देखो क्या हो जाएगा, मॉड के अंदर टू एज it is, यहाँ पर क्या आ जाएगा फाइव बाई टू, यानी कितना हो जाएगा देखो फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, टू का स्क्वायर फोर, यहाँ पर क्या आ जाएगा रूट के अंदर क्या आ जाएगा ट्वेंटी फाइव बाई फोर, यहाँ पर क्या आ जाएगा माइनस ए बी यानी कि सिक्स अपॉन में two plus three is equal to what five. अब यहाँ पर यहाँ पर करेंगे इसको रूट के अंदर से हम लोग निकालेंगे सिक्स फोर ट्वेंटी फोर, तो ये क्या हो जाएगा two twenty five minus twenty four, कितना आ जाएगा twenty five minus twenty four. अब रूट के अंदर रूट के अंदर से बाहर आएगा तो सिंपली क्या हो जाएगा टू बन जाएगा, टू मल्टीप्लाई बाय फाइव। अब ये टू ये टू गेट कैंसिल, यहाँ पे क्या बचेगा twenty five minus four is equal to what, twenty five minus twenty four is equal to what one, one का स्क्वायर रूट is what one, तो वन अपॉइंट फाइव हमारा क्या आ गया यहाँ पे सिंपली ये आ गया tan थीटा। अब हम लोग क्या बोला हुआ है, इसको डाल दो वन। अब इसके बीच का जो एंगल है ना, इसके बीच का एंगल क्या होगा, देखो ये सिंपली हमारा कौन सा है और ये हमारा सेम वो आ, बोलते हैं ना क्या आ, हमारा स्टैंडर्ड इक्वेशन है, जिसको कंपेयर करेंगे देयरफॉर tan theta की वैल्यू वापस से क्या हो जाएगी, सेम फॉर्मेट डालना है, जिसकी वजह से हम लोग क्या मिल जाएगा यहाँ पर मिल जाएगा two root h square minus a b upon a plus b का ए प्लस बी मॉड के अंदर, दोनों को इक्वेट करेंगे, therefore equating one and two, therefore क्या हो जाएगा सिंपली वन बाय फाइव मॉड के अंदर is equals to what, ये two root h square minus a b upon a plus b. इतना क्लियर हो गया। ओके, अब नेक्स्ट स्टेप हमारा क्या होगा, मॉड को गायब करना है। तो मॉड को गायब करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, squaring on both the side. जब दोनों साइड स्क्वायर करेंगे तो ये क्या हो जाएगा वन बाय फाइव का स्क्वायर और इसका स्क्वायर करेंगे तो देखो two root h square minus a b का अपॉन ए प्लस बी का स्क्वायर। ठीक है, स्क्वायर किया तो वन का square is one, twenty five, यहाँ पे क्या फोर, यहाँ पर क्या आ जाएगा h square minus a b upon a plus b. ठीक है, अब ये क्या हो जाएगा देखो ट्वेंटी फाइव इधर पे है, ट्वेंटी फाइव इधर पे है और ए प्लस बी का स्क्वायर, तो यहाँ पर ट्वेंटी फाइव इधर जाएगा तो मल्टीप्लाई, मतलब a plus b whole square is equal to what hundred times h square minus a b, क्या h square minus a b. इस तरीके से हम लोग क्या मिल जाएगा, ये आंसर मिल जाएगा। चलो एक बार देख लेते हैं फटाफट से क्या प्रूफ करना है। तो देखो a plus b whole square is equal to hundred multiply by h square minus a b, इसको बस यहाँ पे लेके जाना और लिख देना देयरफॉर प्रूफ्ड, देयरफॉर प्रूफ्ड। इस तरीके से हम लोग को ये वाला क्वेश्चन सॉल्व करना। बस हम लोग को यहाँ पर क्या ध्यान में रखना है, जो कंडीशंस है, जो फॉर्मूलेज है, उन चीजों को ध्यान में रखो, सिंपली सिंप्लीफाई करना है और इस तरीके से इसका आंसर लेके आ जाना। ठीक है, तो होप ये सारे क्वेश्चन आपको समझ में आएंगे। तो अगर समझ में आए तो like the video, share the video and subscribe our channel. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जहां पे हम लोग एक्सरसाइज नंबर 4.3 को समझेंगे और उसको सॉल्व करेंगे, जहां पे हम लोग एक नए तरीके का क्वेश्चन पढ़ेंगे और उसको समझेंगे। ठीक है, तो तब तक के लिए stay tune and good bye.